हेलो गाइस, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं आपका अपना channel M S Raj. Friends, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब भी आप क्रोम में अपना YT studio open करने जा रहे हैं तो वो ओपन नहीं होता है, जबकि उसको आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाता है creator studio की जो ऐप है उस पर। आप उसके अंदर डैशबोर्ड ओपन करना चाहते हैं लेकिन क्रोम की ब्राउज़र में वो डैशबोर्ड ओपन नहीं हो पा रहा है। यह प्रॉब्लम बहुत लोगों को आ रही है, लेकिन इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के घंटे को प्रेस कर लेना ताकि ऐसी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चले दोस्तों, बिना कोई टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों देखिए, प्रॉब्लम क्या आता है जब भी हम क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते हैं और उसमें सर्च करते हैं YT studio, और YT studio की जब हम ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हैं और डैशबोर्ड को ओपन करना चाहते हैं, जब भी हम इस पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद आपको ये ऐप पे रिडायरेक्ट कर देता है। यही प्रॉब्लम सबके सामने आ रही है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताने जा रहा हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, वापस से बैक आ जाना है और यहाँ पर आपको जो यूट्यूब स्टूडियो दिखाई दे रहा है इसको थोड़ा सा प्रेस करके रखना है। प्रेस करने के बाद ओपन इन न्यू टैब पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपका जो है दूसरा टैब जो है ओपन हो जाएगा। इसके अंदर आपका YT studio open हो जाएगा, जहाँ से आप इसका डैशबोर्ड पूरा देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं आपके सामने ये डैशबोर्ड ओपन होने जा रहा है। ये देखिए पूरा डैशबोर्ड आपके सामने आ गया है। तो ये प्रॉब्लम अगर आपको भी आ रही है तो इस प्रकार से आप अपने क्रोम ब्राउज़र में YouTube studio का जो डैशबोर्ड है वो ओपन आसानी से कर सकते हैं। आपको अच्छे से समझ आ गया होगा।
वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करना ताकि दूसरों की भी हेल्प हो सके। तो मिलते हैं ऐसी नॉलेजेबल वीडियो के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।